असलाम लेकुम क्या हाल है आप सबके आज मैं आपके लिए बहुत मज़ेगी रेसिपी लेकर आई हूँ जिसका नाम है करेले कीमा अच्छा इसके लिए मुझे कीमा ले लिए है अक्रिवर मैं रिज गार में अच्छी तरह पीस हो काट लिया अच्छा मसालों में क्या चीज़े चाहिए कुटी भी मिर्चे अल्डी दम पर हमें कलॉंजी और सॉफ चाहिए होगी अली मिर्चे और एक टिमाटर तो चलिए रैसेपी स्टार्ट करते हैं बिसमिल्लाइमान रही मैंने यहां पर पहन गरम करने के लिए रख दिया है तक्रीवन ये 3 टेबले स्पोन मैं इवा की ऑईल के डालूंगी ये देखें तक्रीवन ये वाले 3 टेबले स्पोन भरके मैंने इवा की शामिल कर दिये अच्छा जैसे ही तेल गरम होगा मैं प्यास शामिल कर रही हूं, यह बिल्कुल जब ब्राउन हो जाएगी फिर मैं आपको निकाल कर निखाउँगे और फिर इसी तेल में मुझे करेले बी France कर लूँगा, तो सब्सक्राइँ मैं प्यास निलीया बस अब मुझे इसको जलाना नहीं है अब मैं इसको निकाल रही हूँ और इसी ओल में मैं अपना कीमा शामिल कर दूँगी करेले भी हमारे अल्मोस्ट फ्राय हो चुके हैं बस अब मैं इसको भी निकाल रही हूँ और इसी ओल में मैं अपना कीमा शामिल कर दूँगी बस यह भी मैं निकाल रही हूँ कड़वी यह बिल्कुल भी नहीं होंगे तूँकि एक दिन पहले मैंने इनको नमक लगा के रख दिया था देखें उसी ओल में मैंने कीमा शामिल कर दिया है और जैसे कीमे का कलर चेंज होगा तो मैं यह वाला पेएं प्रसना अद्रग का फियस्वोओ जैस ये बहर के लगा मैं शामिल कर दूँओ तक इसका कयमे का कलर चेंज हो रहा है प्याज में हलका सा क्रिस्पी करने के लिए और करे लो क्रिस्पी करने के लिए तो बस मैं नमा का बिलकुल हलका रखूंगी क्वाटर टीस्पून में नमग जाल रही है इसमें पॉटर टीजपून जो है कुटिवी लाल मेच पॉटर टीजपून हलदी और टीजपून ही जीरा बर्ट और एक त्रिमाटर मैंने चॉप कर लिया तो भोपी इसमें शामिल करने हैं यह बी जालने जोगे शोटा से एक्टे मातर है इसको भी में डाल रही है जूके यह कीमा बस भुना भुना हम रखने ही जुट पर तयार होने वाला है यह बून के बस में इसमें तले वे करेल और प्यास दल कर दोंगे बस सब्ये भुन रहा है इसी में तो यह देखें अब की बून रहा है एक हरी मेर्च चॉप की भी है वो मैं डाल रही है इसमें तो इसका टेस्ट आजाएगा इसका जैसे यह ड्राय होगा मैं इस पर तलीवी प्याज और करेले शामिल कर दूँगी और दम पर सॉफ कलोंजी यह जो मैंने तवे पर भून लिये थोड़ी सी वो डालूँगी हारा धनिया डालूँगी और यह दैन हो जाएगा हमारा करेले की माद इसको ड्राय करना है देखें हमारा भून चुका है बिल्कुल और और सेपरेट हो रहा है बस अब इसमें मैं करेले और प्याज दोनों शामिल कर गई है यह देखें मैंने प्याज और करेले इसमें शामिल कर दी है बस मिक्स करके दम पे जो है सौंफ को लौंजी डाल दिये मैंने और उपर से हरा धनिया गार्निश करूँगी तो बस पाशवन के लिए मैं इसको जम पे रखूँगी और उसके बाद आपको डिशाउट करके इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी करेले कीमा उपर से जो है मैंने हरा धनिया से इसको गार्निश कर रहा है बहुत मज़े का बनता है जरूर ट्राय कीजेगा इस सैसे पीस से फीड़बेक देएगा आपको कैसा लगा कीमा मेरा करेले कीमा दोस्तों में शेयर कीजेगा सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजेगा मिलती हूँ अपनी नई वीडियो के साथ जब तक के लिए लाह अफेज